A very good morning student of class 3rd. Welcome to the online class of Wonderland Public School. Students, in this video we will start exercise number 6. Okay, multiplying by a two digit number with regrouping. Students, इसमें टू डिजिट नंबर से हम मल्टीप्लाई करेंगे प्लस regrouping भी रहेगा। ओके स्टूडेंट्स हमारी जो लास्ट वीडियो थी उसमें हमने टू डिजिट से मल्टीप्लाई तो करा था पर वो विदाउट regrouping था। Okay so this questions are with regrouping. Okay students, rule same रहेगा, हम वन बाय वन सभी डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे और स्टार्ट वंस प्लेस पे करेंगे। ओके, जैसे सबसे पहले हम किससे मल्टीप्लाई स्टार्ट करेंगे? फोर से मल्टीप्लाई स्टार्ट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, फोर को हम सबसे पहले सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि हमेशा हमें वंस प्लेस से स्टार्ट करना होता है। तो फोर सेवन आर कितने होते हैं? ट्वेंटी एट होते हैं। तो ट्वेंटी एट में हम क्या करेंगे? टू कैरी कर देंगे, ओके, और एट नीचे लिख देंगे। ओके, अब नेक्स्ट हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे? थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। Four three are twelve. Okay, अब हम क्या करेंगे? कैरी ट्वेल्व है, कैरी के टू जो है वो प्लस कर देंगे, तो टोटल कितने हो जाएंगे? फोर्टीन। तो फोर्टीन एज इट इज हम नीचे लिख देंगे। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमने फोर से कंप्लीट कर लिया मल्टीप्लाई। अब हम किससे करेंगे? टू से करेंगे। टू से मल्टीप्लाई करने के लिए हमारा फर्स्ट क्या करना होता है, यहाँ पे क्रॉस लगाना होता है क्योंकि वंस प्लेस पे जो डिजिट है उसके नीचे हमें ब्लैंक स्पेस छोड़ना होता है। ओके, तो अब हम किससे करेंगे? टू से मल्टीप्लाई करेंगे। टू सेवन आर फोर्टीन होता है, तो फोर्टीन में भी क्या करेंगे? वन कैरी हो जाएगा, इधर ऊपर लिखेंगे वन और फोर नीचे लिखेंगे। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। Two three are six, six में कैरी का प्लस वन करा तो क्या हो गया? सेवन, तो सेवन यहाँ लिख देंगे। ओके, फिर इनको हम प्लस कर लेंगे, तो देखिए eight, four plus four eight, one plus seven eight, तो हमारा आंसर आ गया eight hundred and eighty eight. Okay student, ऐसे क्वेश्चन नंबर एफ देखिए, twenty six multiply by fifty four. Okay, तो देखिए twenty six multiply by fifty four, rule same रहेगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे? वंस डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे, तो क्या करेंगे? फोर को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। Four six are twenty four, twenty four में हम क्या करेंगे? टू कैरी कर देंगे और फोर नीचे लिख देंगे। ओके, फिर हम के फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, four two are eight. Okay, अब कैरी के टू थे तो एट प्लस टू कितने होते हैं? टेन, तो हम यहाँ पे टेन लिख देंगे। ओके, अब टेन में भी टू डिजिट है तो हमने ऐसा नहीं करा कि जीरो इधर लिख दिया और वन कैरी कर दिया है, नहीं, पूरा टेन हमने इधर लिखा है। ऐसा क्यों? क्योंकि टू के पास कोई नंबर नहीं जिस पे हम वन नंबर कैरी दे सके। ओके, इसलिए टेन एज इट इज पूरा आएगा। ओके, नेक्स्ट फोर से कंप्लीट हो गया है मल्टीप्लाई। अब हम किससे करेंगे? फाइव से। तो फाइव से मल्टीप्लाई स्टार्ट करने से पहले हम क्या करेंगे? वंस प्लेस के जो डिजिट है उसके नीचे क्या करेंगे? क्रॉस लगाएंगे।
ओके, अब फाइव से मल्टीप्लाई स्टार्ट कीजिए। फाइव सिक्स आ थर्टी ओके तो थर्टी के लिए थ्री कैरी हो गया ये और ज़ीरो नीचे आ गया ओके फिर five twos are ten ten में आप कैरी का थ्री प्लस करेंगे। ये टू नंबर प्लस नहीं करना है, ध्यान रखिएगा, जो हमने ऊपर लगाया था वो वाला प्लस करेंगे। तो five twos are ten ten में थ्री प्लस किया तो थर्टीन तो ये आ गया थर्टीन ओके अब इसे प्लस कीजिए, four zero plus zero zero one plus three four one as it is तो हमारा आंसर आ गया one thousand four hundred and four. Okay students, thank you.